आईए हम टेंट बनाना सिखेंगे क्या सिखेंगे टेंट को अंग्रेजी में क्या कहते हैं क्या कहते हैं कैंप को हिंदी में तो आईए हम सबसे पहले सिबीर में कैंप कैसे बनाएंगे इस पर द्यान दें सबसे पहले हम जंगलों में जाते हैं या पहाडी छेत्र में जाते ह हैं तो हम सबसे पहले वहां पर लाठी का या बल्ली का प्रियोग से हम टेंट बना सकते हैं तो आईए टेंट कैसे बनाएंगे हम ध्यान कर सीखेंगे आप अज देखिए दो तरीका है खुटा पांस लगाने का माली जिए कि हम उपर से डालेंगे तो असानी से उपर से खुटा फांस इसमें लग जाएगा अगर नीचे बांधना है ब्रिक्ष के नीचे बांधना है तब कैसे लगाएंगे तो यह तरीका होता है देखिए यहां बान कर देखिए ऐसे पकड़ेंगे पुना एक पर फेकेंगे पुरा अесे अंदर शेह डालेंगे खुटा फांस अफीसा फांस जो है सरकता नहीं ही इस नहीं सरखेगा टाइट हो जाएगा तो आईए देखिए इसमें लगा रहा है आठे कैसे बाईँंगे से फ अब खोल कर जो जोडने का Kabul कृर ऑक काम करेंगे करें लुद आप यह यह इदर आप और अपा इधन को क्या करें करेंक आएë पर मिलाठी कैसे और फट नाटी यह फट पंली जोरना का काम करेंगे आप आई इधर, आप आई इधर, देखिये कैसे, ठीक है, किसका हाइट बड़ा है, नहीं, उधर, उधर, उधर आप पकड़िये न, कौन है, आजा इधर दोड़ के, जिसका खुब हाइट बड़ा हो, देखिये, चरकोर या बर्गाकर बंदन बांदेंगे, देखिये, कैसे बांदेंगे, रासी के उपर रासी नहीं चड़ना चाहिए, दिखाई दे रहा है, थोड़ा दूरी बना लो, बर्गाकर चरकोर बंदन बांदेंगे, इससे क्या होगा कि ये गांट सरकेगा नहीं, जीतना देर बांदने में लग रहा है, उतना देर खोलने में नहीं लगता है, स्काउटिंग का कोई भी गांट फस्ता नहीं है, अब हम इसका मजबूती के लिए इसका गाला तीन बार घोड़ देंगे, कितना बार, उपर से नीचे की ओर, एक, दो, ये, तीन, अब तो हमें स्टार्ट किये थे, खुटा फास से, खत्म भी करेंगे, खुटा फास से, त खत्म करेंगे, खड़े लाठी से, और खत्म करेंगे, खुटा फास अंदर देखिए कैसे लगाएंगे, पहले से इसमें गांट है, इस गांट को खोल लेंगे, गांट रहेगा तो फास जाएगा रसी, सुरक्षा गांट एक ही लगता है, अगर रसी लंबा है तो काटने का जुरुत नहीं है हम घर में रेंगन बना देंगे खुटा फास से इसमें अराम से कपड़ा आप रख सकते हैं तो हैंगर की जुरुत नहीं होगी अराम से कपड़ा इसमें फोल्ड करके रख सकते हैं जी तना बढ़ा साईज का कपड़ा हुद लगा सकते हैं शोतो पे जैसे आम ऐसे रहने मना सकते, घरों में रहने बना सकते हैं इसके बार आगे का तरीका सिखेंगे यह तो हम स्टेचर तयार कर दिये अब क्या करेंगे जैसे वर्गाकार चरकोर बंदन हम बांदने का काम एक साइड किया है अब क्या करेंगे दूसरे साइड भी करेंगे ऐसे पकड़ के रखिए यहां भी करेंगे ठीक है जैसे यहां बांदे हैं वाईसे ही आप इधर बांदेंगे इसके बाद चदर कैसे डाल छोड़िये बोलिये मत शांत रही है आई इधर रही है सब को दिखाई देगा आप इधर आई ये पीछे टाइट रखेगा हिलना नहीं चाहिए आप देखिए चदर को कैसे डालेंगे ऐसे चदर लेंगे और लाठी के उपर डाल लेंगे देखिए आईसे डालेंगे पकड़ियों कौन है इधर ज्यादा नहीं और दूसरे दिसा में चादर को कितना लटकाएंगे पुरा एक बीता कितना लटकाएंगे जैसे की इतना और गाठ दिखना चाहिए आगे तभी पता चलेगा सही या गलत बनाया है ठीक है यहां पकड़ी है आप देखिए यहां भी बराबर देख लेंगे हाँ छोटी है कैसे बड़ी यह पकड़ो यह उपर से आप क्या करेंगे जैसे हम चादर एक तरफ से डाले है वह ऐसे ही आप एक और चादर लेंगे दूसरे से डाल देंगे और चादर का पाल का प्रियोग आप कर सकते हैं ठीक है तो हम चादर से बना रहा है यह तरीका आपको बता रहा है और इसका प्रेटकल आपको करके निखाना होगा ठीक है तो आईए अब हम क्या करेंगे दोड़ क्या हो पकड़ोकूक साइड जली साइड पकड़ो खीचो उधर खीचो आप क्या करेंगे नीचे से एक भी तन आप लेंगे कि इदर से नीचे से जो अशे पकड़ोग आप डेट जै आप टाइट रखना अब हम क्या कुछा करेंगे छोटा सा तरी लेंगे किसे के पास है कमकरी एक छोटा सा दो और एक और रसी लेंगे छोटा सा कंकड़ी एक और रसी दो जो सूत वाली तोड़ ली थी किसके पास था ठीक है खोलो में ठीक है देख लेंगे रसी में सुरक्षा गाठ लगा है कि नहीं लगा है नहीं लगा है तो लगाएंगे इस गाठ सरकेगा नहीं इसके बाद नीचे से कंकड़ी लगाएंगे और कंकड़ी को खुटा फास से बांदेंगे देखिए सांत हो कर देखने का काम करें ऐसे भी बना सकते हैं ऐसे बनाने के बाद इसमें लगा देंगे और ऐसे क्रसी को पकड़ के खीज देंगे इसके बाद तनाव कैसे करेंगे टाइट रखी है अपने तरफ खीचो खीचो ऐसे आगे बराबर देखना देखिए एक भी फोल्ड नहीं होना चाहिए दम प्लें चादर अब एक और आपको का आगे है खुटी लाने के लिए चार क हम क्या करेंगे के खुटी लेंगे और खुटी में एक में चकर दोर्द फंस के बनेंगे चलिश जोर्द फंस ऐक कर ड़ेंगे या लेकर बैठीए या लेकर बैठीए निट ऑफ़ोलत लगाने का ज इधर से रसी का खिचा हुआ है उदर से नहीं वीपरित दिसा से ठोक देंगे ठीक है टाइट इसे रखिए ठोकिये मत ऐसे टाइट रखिए टाइट रखिए ना अब देखिए इसमें दो एक चक्कर दोर्द फास कैसे लगाएंगे यह रहा इधर देखो ना टाइट रको दो में लुखके यहां एक चक्कर दोर्द फास बाइंद रहा है तो ये सही आप क्या करेंगे चाडर के चारो दिसामें बाधने का शाप करेंगे तनाव मैं पर्तानाओ बराबर होना चाहिए ठीक है इसके बाद हम दूसरे दिशा में जैसे चादर का तनाव एक दिशा में किये हैं ऐसे ही तनाव दूसरे दिशा में करेंगे और तनाव करने के बाद गेट पर जो कहा गया है टोली नंबर लगाने के लिए यहां लगा देंगे इसके बाद जो सजावट करना है टेंट को सजाना है तो आप घर के अंदर आपना जो बैट सीट चादर प्लास्टिक जो भी लाए हैं आप क्या करेंगे नीचे डाल देंगे और सारे लोग एक तरफ अपना सेंटमर आईएगा कॉपी करम का जो लेक आप लोगा हैं एक तरफ और एक तरफ बैठेने का बैठेंगे बैठेंगे ours तो आप टेंड केता आको मैं और सफाई करेंगे और अपना जगहा लेकर बनाने के काम करेंगे लड़के सब A-side लड़का इधर जाएगा आदे पर से इधर लड़कियां A-side रहेंगी ठीक है? किसी के केम्प में नहीं जाना है आप अपने टोली में रहेंगे अगर किसी के टेंट में जाते हैं समझ गए हैं? दोनों तरफ से तनाव कर दीजिएगा तनाव करने के बाद जो आपके अंदर गुलदस्ता फोल जो भी लाया हैं इसमें सजा दीजिएगा अब निरिक्षड कराने का ढंग बाद में बताएंगे आपको ठीक है? हरत मतकी हरत मतकी अब देखिए खोलेंगे तो कितना असानी से खुलेगा खोलिए अटाईए हाँ छोड़िए ये पकड़िए हाँ देखिए बादने में बाद समय लगा है खोलने में समय नहीं लगेगा देखिए इनना चैक लिकालो इसे देखिए गाठ है यहाँ पहर इसको बढ़ा सालूज करना पड़ेगा लिकालने के लिए गाठ नहीं रहता तो ऐसे सरग जाता देखिए गाठ के साथ हमारे हात में आ गया है अगर हमारा गाठ सही होगा तो ऐसे फेकेंगे पूरा रसी खुल जाएगा अगर गलत होगा तो इसमें गाठ लग जाएगा रसी फंस जाएगा देखिए गाठ के खुल गया अरत मता की बैठ जाएगे रीचे बैठ ये अरत मता की हाद उपर मॉमेंट असकाउट गैड ताली जो लड़किया नहीं बैठ रही है नाम नोट करिए काटिये सी देना